Hello guys, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों अगर आप अपने Free Fire या फिर Free Fire max में फेसबुक का आईडी लॉगिन करना चाहते हो और यहाँ पर साइन इन विद फेसबुक को क्लिक करते हो तो आपके में कोई भी प्रॉब्लम आता होगा तो इस वीडियो को आपको लास्ट तक देख लेना है। इसमें दो तीन प्रकार का प्रॉब्लम आता है, मैं आपको सबसे पहले समझाता हूँ। सबसे पहले तो हम लोग अगर इसको क्लिक करते हैं तो कुछ भी नहीं होता, कभी कभी वहीं पर अटका रहता है, ये एक प्रॉब्लम हो गया। और कभी कभी नेटवर्क कनेक्शन एरर आ जाता है और कभी कभी अगर ये रिडायरेक्ट कर देता है क्रोम ब्राउजर में तो यहाँ पर पूरा पूरा ब्लैंक शो होता है, इससे आगे कुछ भी नहीं बढ़ता है। ऐसा प्रॉब्लम भी हम लोग को देखने को मिलता है। और अगर हम इसमें क्लिक करते हैं और क्रोम ब्राउजर ओपन होता है और यहाँ पर ऑप्शन भी आ जाता है, और कभी-कभी तो इसमें ऑप्शन ही नहीं आता, फेसबुक में लॉगिन ही नहीं होता क्रोम ब्राउजर से, ठीक है। तो ये सभी प्रॉब्लम आपके में आ सकता है। और यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन है, कंटिन्यू करेंगे तो उसके बाद हम लोग का Free Fire ओपन होगा और यहाँ पर log in fail please try logging out first करके एरर आ जाता है। तो ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम होगा गाइस तो इस वीडियो को आपको लास्ट तक देख लेना है, आपका प्रॉब्लम हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा और आप बहुत ईजी तरीके से Free Fire को Facebook ID से लॉग इन कर पाएंगे। और गाइस आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो प्लीज यार सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपका मोबाइल लो एंड है और अपने मोबाइल में आप फेसबुक का एप्लीकेशन नहीं रखे हो और उसके बाद आप क्रोम ब्राउजर से फेसबुक के आईडी को लॉगिन करना चाहते हो, सिंपली इसमें टैप करके देखना है और उसके बाद देखिए आपके में प्रॉब्लम क्या आता है। टैप करते हैं और उसके बाद अगर आपके में डाउनलोड फाइल रिट्राई शुरू में ही आ जाता है, मतलब क्रोम ब्राउजर रिडायरेक्ट ही नहीं होता, वहीं पर अटका रहता है और वहां पर डाउनलोड फाइल रिट्राई करके आ जाता है। तो ऐसा प्रॉब्लम तब आता है दोस्तों जब आपका सर्वर का प्रॉब्लम हो या फिर इंटरनेट का प्रॉब्लम हो। तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना है, आपको कोई भी वीपीएन डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से, उसमें इंडिया का वीपीएन आपको कनेक्ट कर लेना है और वीपीएन कनेक्ट करने के बाद आपको Free Fire को ओपन करना है और लॉगिन विथ फेसबुक पे आपको क्लिक करना है। आपका प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा, वहीं पर आगे कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगा। और अगर आपका दूसरा प्रॉब्लम है कि आप उसमें क्लिक किए, क्रोम ब्राउजर ओपन भी हुआ लेकिन यहाँ पर कुछ भी शो नहीं हो रहा है, पूरा पूरा ब्लैंक शो हो रहा है, तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना है। तो ऐसे सिचुएशन में दोस्तों हो सकता है आपके क्रोम ब्राउजर को इंटरनेट ही नहीं मिल पा रहा होगा, तो उसको आपको कैसे चेक करना है, तो उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर से होम स्क्रीन में आ जाना है। होम स्क्रीन में आने के बाद आपको क्रोम ब्राउजर को लॉन्ग टैप करना है और ऐप इन्फो के अंदर चले जाना है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है रेस्ट्रिक्ट डेटा यूजेस करके, अगर ये रेस्ट्रिक्टेड रहेगा तो आपके क्रोम ब्राउजर कोई भी इंटरनेट का यूज नहीं कर पाएगा। तो इन दोनों को आपको अलाउ करके रखना है, ये दोनों रेस्ट्रिक्टेड नहीं होना चाहिए, तभी आपके में ये इंटरनेट यूज कर पाएगा। तो ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम होगा दोस्तों, ये डिसेबल था, अगर आप इसको इनेबल कर लिए तो यहीं पर आपका प्रॉब्लम ये वाला सॉल्व हो जाएगा और आपके में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। नहीं तो आप क्रोम ब्राउजर को क्लियर ऑल डाटा भी कर सकते हैं, उसको कैसे करना है वो भी मैं एक बार बता देता हूँ। फिर से आपको ऐप इन्फो में जाना है, नीचे में क्लियर डेटा का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर मैनेज स्पेस का ऑप्शन मिलेगा, उसको आपको क्लिक करना है। नीचे में क्लियर ऑल डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इसको क्लिक करके क्रोम ब्राउजर का क्लियर ऑल डाटा कर लीजिए। और उसके बाद जब आप लॉग इन विद फेसबुक पे क्लिक करेंगे तो आपका facebook id login करने के लिए बोला जाएगा क्रोम ब्राउजर में, अपना आईडी पासवर्ड डालिए और उसके बाद इस तरीके से कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा। जैसे ही आप कंटिन्यू करोगे आपका पूरा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा और आपका facebook id आराम से लॉगिन हो जाएगा। अब इतना सब कर लिए उसके बाद भी हो सकता है आपके ब्राउजर के जरिए से facebook id login नहीं हो पा रहा होगा, तो उसके लिए दो तीन बातों को आपको ध्यान रखना है। पहले तो आपके में क्रोम ब्राउजर होना चाहिए और अपडेटेड होना चाहिए, पुराना वर्जन नहीं होना चाहिए। अगर वो अपडेट नहीं है तो एक बार आपको उसको अपडेट कर लेना है, तभी आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा। और दूसरा बात, थर्ड पार्टी बहुत सारा ब्राउजर भी आता है जो उतना पॉपुलर नहीं है। अगर ऐसा ब्राउजर को आप यूज कर रहे हैं और उसको अपने मोबाइल का डिफॉल्ट ब्राउजर बना चुके हो तो उसको आपको डिलीट करना पड़ेगा, तभी जाकर के क्रोम ब्राउजर में ये रिडायरेक्ट करेगा। और अगर ये सभी आपके मोबाइल में है ही नहीं, उसके बाद भी आपके में प्रॉब्लम आ रहा है, तो दूसरा काम आपको ये करना है, आप अपने मोबाइल में फेसबुक एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। अब फेसबुक एप्लीकेशन को जब मैं डाउनलोड करने के लिए बोलता हूँ तो बहुत सारे लो एंड डिवाइस यूजर जो हैं फेसबुक लाइट एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेते हैं। तो फेसबुक लाइट एप्लीकेशन खुद ब्राउजर को यूज करके बनाया गया है, तो उसके जरिए हम लोग Free fire का facebook id login नहीं कर पाएंगे। तो उसके लिए आपको कम से कम लॉगिन करते समय फेसबुक का बड़ा वाला जो वर्जन है जो साठ सत्तर एम बी के आसपास आता है उसी को आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। फेसबुक लाइट आपको डाउनलोड नहीं करना है, उससे आप Free fire का facebook id login नहीं कर पाएंगे। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। और लास्ट ऑप्शन यही बचता है आपके पास, फेसबुक का बड़ा वाला जो एप्लीकेशन है उसको आप इंस्टॉल कीजिए और उसके बाद आप अपने Free fire में से साइन इन विथ फेसबुक को जैसे ही क्लिक करेंगे फेसबुक का एप्लीकेशन ओपन होगा और उसमें जो भी आईडी आपका डला होगा उसमें से आपका Free fire ID open हो जाएगा। इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलेगा। अगर कोई भी टिप्स इसमें से काम नहीं आता है तो जो लास्ट वाला टिप्स है ये आपके में हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। मैं भी ऐसे ही करके अपने फेसबुक को लॉगिन करता हूँ। सो I hope दोस्तों आज की इस वीडियो में जितना तरीका बताया हूँ उन सभी को आप अप्लाई करोगे तो आपका प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। अगर ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए गाइज अब मिलते हैं हमारे किसी और वीडियो में। अभी के लिए सभी को बाय बाय।